हमारी चैनल ग्यान विशेश को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाएए नमस्कार दोस्तों मैं इस्वर सोलंग की और आप देख रहे हैं ग्यान विशेश आज मैं आपको पत्री के सरल उपचार के जानकारी दे रहा हूँ दोस्तों पत्री किसी भी उम्र में हो सकती है पत्री बनने के कई कारण हो सकते हैं अनिमीत जीवन सेली और खाने पिने के गलत देखे के कारण भी पत्री बन सकती है जरूरत से कम पानी पीना ये भी पत्री का कारण बन सकता है और कुछ आनुवान्शिक बीमार्या भी गुर्दे की पत्री का कारण बन सकती है केल्शियम के अधिक स्थर के कारण भी गुर्दे की पत्री हो सकती है पत्री की साइज एक से दिन एमेम तक हो सकती है तो कभी कभी ये बढ़ कर आठ हैम्याम से भी बढ़ी हो सकती है पत्री के मरीज को चुकंदर, चोकलेट, पालक और चाय का सेवन बिल्कुल बंद कर देना चाहिए क्योंकि इसके सेवन से पत्री बढ़ती है प्रति दिन पांच लिटर पानी पीना चाहिए ज़्यदा तर नारियल का पानी पीए, गाजर, चना, सेब, केला, करेला और राजमा का सेवन चाहता करे और पानी ज़्यदा से ज़्यदा पीए, तो पत्री आगे बढ़ने से रुप चाती है कई बार पत्री का दर्थ बहुत ज़्यादा पठचाता है तो इससे बचने के लिए प्याज के रस में सक्कर मिला कर पिए इसके अलावा अजमाइन को पाने में उबाल कर चान कर इसे पिए इसके सेवन से धीरे धीरी पत्री का दर्थ सांध होने लगता है दोस्तो गुढ़ल का फूल पत्री को गलाने में बहुत पाइदेमंद है गुढ़ल का फूल कहीं रोगों को तूर करता है आयरवेद के अनुसार यह कप और पित सामक के सियस, तंबन, कर्बनीरोधक और रक्तसोधक है यह पेसाब के लिए हितकारी माना गया है और पेसाब की जलन को मिटाता है गुढ़ल के पुस्पो को सुखा कर इसका पावडर बनाए खाने के दो घंटे भात सोते वक्त इस पावडर का 10 ग्राम की मात्रा में बर्पर के साथ सेवन करे ऐसा लगादार साथ दिनों तक करे तो केशे भी पत्री हो गल चाती है अगर पत्री की सैज बड़ी हो तो एक से बढ़कर दो हक्ते तक इसका सेवन करे तो पत्री कलने लगती है गर्भवती महिलाओ को इसका सेवन नहीं कराना चाहिए गुढ़ल के 10-12 फुल को लेकर नारियन तिल के साथ उबाल कर चान कर रख ले इसको रोजहना बालों पर मलने से जड़े हुए बाल उग्रे लगते हैं और गंजा पंतूर होता है गुढ़ल के 8-10 फुलों की कलियों को खीमे सेख कर मिश्री और दुद के साथ सेवन करने से कुछ ही हपतों में प्रदर रोग मिट जाता है गुढ़ल के पत्ते और फुलों को सुखा कर पावडर बना कर इसका दुद के साथ नई मिच्छिवन करने से यवन दुरबलता और नपुसंकता मिटती है और स्मरन सक्ती बहुत जादा बढ़ जाती है इसके अलावा इसके पाँच फुलों को काली मिर्च के साथ चबा कर खाने से सर्दी और चुकाम तथा खासी मिट जाती है इसकी पतियों को पाने में उबाल कर सहत के साथ चहरे पर लगाए तो चहरे की सुंदरता बढ़ जाती है और चुरिया दूर होती है दाग दपे मिट जाते है तो दोस्तो इस चानकारी को अपने सनही जनों और मित्रों में चादा से ज्यादा से शेर करे वीडियो को लाइक करे और सब्स्क्राइब जरूर करे आपका दिन सुप हो मंगल हो